और फैजाबाद में अयोध्या में अब एक और नया मोड़ आ रहा है। मामले में करणी सेना ने अब नया मोड़ ला दिया है और करणी सेना ने विवादित स्थल पर राजमहल बनाने का ऐलान किया। राजपूत करणी सेना के संस्थापक संरक्षक यहां पर लोकेंद्र सिंह कालवी ने कहा है, अयोध्या विवादित परिसर में करणी सेना बनाएगी और राजमहल भगवान राम क्षत्रिय थी और इसलिए क्षत्रिय को ही आगे बढ़कर भूमिका निभानी होगी और इसी को लेकर उनका यहां पर बयान सामने आया। और साथ ही कहा है कि भगवान राम क्षत्रिय थी और उनका जन्म राजमहल में हुआ था और इसलिए यहां पर राजमहल बनना चाहिए। विवादित स्थल पर अब राजमहल बनाने की करणी सेना ने यहां पर पेशकश की है और कहा है कि भगवान राम क्षत्रिय थी और उनका जन्म राजमहल में हुआ था, इसलिए अयोध्या में जो विवादित भूमि है उस पर राजमहल का निर्माण होना चाहिए। एक नया मोड़ अब अयोध्या मामले में भी सामने आ रहा है। राजपूत करणी सेना की तरफ से कहा गया है कि इस पूरी विवादित भूमि पर राजमहल का निर्माण किया जाए, क्योंकि भगवान राम भी क्षत्रिय थे और उनका जन्म राजमहल में हुआ था, इसलिए करणी सेना यहां पर राजमहल बनाने की पेशकश कर रही है। अब देखना होगा इस पूरे मामले को लेकर क्या कुछ प्रतिक्रिया जो है मंदिर पक्षकार की तरफ से और साथ ही मस्जिद पक्षकार जो है उनकी तरफ से क्या कुछ सामने आती है। लेकिन विवादित स्थल पर राजमहल बनाने का जो ऐलान यहाँ पर करणी सेना ने दिया है उसको लेकर भी अब क्या कुछ सामने निकल कर सामने आता है। और ज्यादा जानकारी के लिए विवेक तिवारी हमारे संवाददाता लखनऊ से फोन लाइन पर जुड़ रहे हैं। विवेक, अब एक और नया मोड़ सामने आ रहा है। अयोध्या विवाद ढांचे पर जो जमीन विवाद है उस पर करणी सेना ने दावा किया है कि राजमहल का निर्माण किया जाए।
जी देखिए, अयोध्या में इस समय माहौल काफी गर्म है और जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं या नहीं भी हैं वो वहां जाकर के कोई ना कोई बयान देकर सुर्खियां बटोर रहे हैं और सबको ठीक ठाक सुर्खियां मिल भी रही हैं।
हम्म
आज करणी सेना के लोग वहां पर पहुंचे और राजपूत करणी सेना के संस्थापक लोकेंद्र सिंह कालवी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की अयोध्या में और उन्होंने ये कहा कि विवादित परिसर में करणी सेना राजमहल बनाएगी।
हम्म
उनका कहना था कि भगवान राम क्षत्रिय थे, इसलिए क्षत्रियों को आगे बढ़कर इसको बनाने का मौका दिया जाना चाहिए।
हम्म
महल में हुआ था इसलिए।
बिल्कुल और जी, लेकिन जिस तरह से अब यहाँ पर इस विवादित भूमि पर करणी सेना दावा कर रही है कि भगवान राम क्षत्रिय थे, उनका जन्म राजमहल में हुआ था, इसलिए यहाँ पर पेश जो है पेशकश की जा रही कि राजमहल का निर्माण किया जाए।
जी हाँ, बल्कि वो ये कह रहे हैं कि हम खुद ही वहां।
शुक्रिया आपका विवेक हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी साझा करने के लिए।